Hello friends, W S Cube Tech के इस ऑनलाइन पोर्टल पर मैं मनीष गिलोत आपका वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, जावा प्रैक्टिकल की सीरीज में आज का हमारा एम है program to implement the linear search. Friends, हमें क्या करना है, लीनियर सर्चिंग का जो कंसेप्ट है उसको इम्प्लीमेंट करना है। ओके फ्रेंड्स, सर्चिंग जो है बेसिकली दो तरह की होती है, एक होता है Linear Search और एक होता है binary search. Okay, linear search की जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है वो फ्रेंड्स वो होती है एन, मतलब आप जितने नंबर ऑफ कंपैरिजन के लिए करेंगे, जितने नंबर ऑफ आप इनपुट देंगे, यहाँ पे एन इंडिकेट कर रहा है नंबर ऑफ एलिमेंट्स, उतने ही नंबर ऑफ यहाँ पे क्या लगेंगे, कंपैरिजन लगेंगे। लेकिन फ्रेंड्स जो दूसरी तरीके की सर्चिंग होती है वो होती है बाइनरी सर्च, जिसमें जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है वो होती है लॉग ऑफ एन। बेसिकली ये जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी का जो चैप्टर है फ्रेंड्स वो कैसा है, एक डेटा स्ट्रक्चर का टॉपिक है। तो डेटा स्ट्रक्चर की पूरी सीरीज मैंने W S Cube Tech programming channel पर अपलोड कर रखी है, तो वहाँ से भी आप रेफर कर सकते हैं कि टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बेसिकली होती क्या है। तो Linear Search की अगर मैं बात करूँ फ्रेंड्स, तो इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है वो होती है एन। इसका मतलब जितने नंबर ऑफ आप इनपुट देंगे उतने नंबर ऑफ यहाँ पे क्या लगेंगे, कंपैरिजन लगेंगे। ओके, और लॉग ऑफ एन किसकी होती है, बाइनरी सर्च की होती है, तो वो भी मैं आपको परफॉर्म कराऊंगा। उसमें क्या होता है, number of comparisons just half हो जाते हैं। ठीक है, it is better than binary search is better than the linear search but have some disadvantages. तो ये हम डिस्कस करेंगे जब हम बाइनरी सर्च को इम्प्लीमेंट करेंगे। फिलहाल हम आज के जो वीडियो है उसमें हम Linear Search को इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं, जिसका सीधा साधा कंसेप्ट है कि आप लेफ्ट टू राइट स्कैनिंग करेंगे। जो भी आपको एरे दे रखा है उसमें लेफ्ट टू राइट आप स्कैनिंग करेंगे, एलिमेंट अगर आपको मिल जाता है तो सर्चिंग वहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी और हमारा मैसेज आना चाहिए कि एलिमेंट इज सक्सेसफुली सर्च। और अगर आप उस पोजीशन को भी प्रिंट करवाना चाहते हैं कि किस पर्टिकुलर पोजीशन पर एलिमेंट प्रिंट हुआ है, तो वो भी आप प्रिंट करवा सकते हैं। ठीक है, so friends this is a basic concept for the linear search और इसी को हमें क्या करना है, इंप्लीमेंट करना है। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आपको ध्यान में रखनी है, Linear Search की होती है एन और बाइनरी सर्च की क्या होती है, log of n. Okay, where n indicates the number of element. Okay, so friends class हमने यहाँ पर डिक्लेयर कर ली है, मेन फंक्शन भी डिक्लेयर कर लिया है और इसके प्रोग्राम में हमें कुछ वेरिएबल्स की रिक्वायरमेंट होगी, वो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। एक वेरिएबल हम ले लेते हैं आई और एन नंबर ऑफ एलिमेंट्स, ठीक है, और सर्च के लिए एक हम एलिमेंट ले लेते हैं सर्च, और एक हम ले लेते हैं एरे। ठीक है, ये हमने एक एरे ले लिया है। एरे का डिक्लेरेशन मैं बाद में कर देता हूँ, पहले नंबर ऑफ इनपुट जो है वो हम लेंगे यूज़र से। ठीक है, उसके लिए मुझे यहाँ पर स्कैनर क्लास की रिक्वायरमेंट होगी।
ठीक है, स्कैनर क्लास की रिक्वायरमेंट होगी और स्कैनर क्लास को यहाँ पे सबसे पहले हमें उसका ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा फ्रेंड्स। ऑब्जेक्ट मैंने बना दिया है एस ई नाम से, एस सी नाम से, न्यू स्कैनर, ठीक है, और यहाँ पे हम देंगे सिस्टम डॉट इन, ठीक है, सिस्टम डॉट इन। ये हमने यहाँ पे फ्रेंड्स स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बना दिया है। अब इस ऑब्जेक्ट की हेल्प से हम क्या करेंगे, आ, जो हमारा जो हमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स क्या करना है, यूज़र से जो इनपुट में लेने हैं वो हम इनपुट में लेंगे। ओके, तो फ्रेंड्स एक मैं मैसेज दे देता हूँ यहाँ पे system dot out dot println, enter the number of elements in array, enter the number of elements in array, ठीक है, जो भी एलिमेंट्स हैं वो यूज़र से हम इनपुट में लेंगे। और इसके लिए यहाँ पर वेरिएबल लिया है मैंने n friends, n is equal to, और स्कैनर क्लास को ऑब्जेक्ट की हेल्प से हम क्या करेंगे, नेक्स्ट I N T function को कॉल करेंगे और इनपुट में लेंगे, ठीक है, ये मैंने ले लिया। अब हमें क्या करना है, ये जो साइज जो हमने ली है, ठीक है, ये जो साइज जो हमने ली है फ्रेंड्स वो हम इसे एरे में पास कर देंगे। तो एक एरे बना लेता हूँ मैं, इंटीजर ए आर आर, ठीक है, is equal to new I N T, ठीक है, और ये साइज हमने इसमें पास करवा दी है, ठीक है, साइज हमने पास करवा दी है। ओके फ्रेंड्स, और अब हमें क्या करना है कि वो एलिमेंट्स जो है, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो हमने यूज़र से लिए हैं फ्रेंड्स, ठीक है, ये हमें क्या करना है, आ, अब यूज़र से इनपुट में लेना है, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स, अब हमें क्या करना है, after taking all the number of elements in the array, हमें यूज़र से अब सारे एलिमेंट्स जो हैं वो इनपुट में लेने हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स उसके लिए यहाँ पर मैं एक मैसेज में दे देता हूँ सारे एलिमेंट्स देने के लिए, system dot out dot println enter the elements, enter the elements of array, ठीक है, एरे के जो भी एलिमेंट्स हमें यूजर से लेने हैं। और इसके लिए जो है फ्रेंड्स मैं यहाँ पर ए आर आर जो हमने एरे लिया है उसके अंदर हम इनपुट में ले रहे हैं, बट उसके लिए फ्रेंड्स पहले मुझे फॉर लूप भी चलाना पड़ेगा क्योंकि विदाउट फॉर लूप सारे एलिमेंट्स नहीं आएंगे, ठीक है। So friends i is equal to zero चलना कब तक है, जितनी एरे की लेंथ है, तो एरे की लेंथ हमारे पास में एन में है और आई में इंक्रीमेंट करते रहना है, ठीक है। और A R R of I is equal to हमने जो स्कैनर क्लास को ऑब्जेक्ट बनाया है उसकी हेल्प से हम नेक्स्ट I N T function को कॉल करेंगे और ये सारे एलिमेंट हम इनपुट में ले लेंगे। और नेक्स्ट हमें क्या करना है फ्रेंड्स कि हमें यूजर से एक एलिमेंट, सर्चिंग एलिमेंट जो है हमें यूजर से लेना है कि वो कौन सा एलिमेंट है जो आपको एरे में सर्च करना है, ठीक है। So enter the searching element, Enter the searching element, जो भी सर्च एलिमेंट आपको करना है वो आप दें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है मैसेज देने के बाद में हम इसको इनपुट में लेंगे और सर्चिंग जो एलिमेंट है हमारा क्या है, सर्च हम ले रहे हैं, ठीक है, is equal to scanner class की ऑब्जेक्ट की हेल्प लेके हम नेक्स्ट आइंट फंक्शन को कॉल करेंगे, ठीक है, एंटर द सर्चिंग एलिमेंट, ये हमने दे दिया है फ्रेंड्स। ओके नाउ फ्रेंड्स अब हमें जो है लीनियर जो सर्चिंग का जो लॉजिक है वो मैं अप्लाई करने जा रहा हूँ। सारे जो इनपुट है वो हमने यूजर से ले लिए हैं, लीनियर सर्चिंग का जो लॉजिक है वो मैं अप्लाई करने जा रहा हूँ। ओके सो फ्रेंड्स इसके लिए मुझे फॉर लूप की रिक्वायरमेंट होगी। फॉर लूप वही लगेगा, i is equal to zero, चलना कब तक है हमें, जितनी एरे की जो लेंथ है, ठीक है, i is less than n, ठीक है, और i में इंक्रीमेंट करते रहना है, ठीक है। This one is the loop for loop scope, ये फॉर लूप का स्कोप हो गया है। और कंपैरिजन के लिए हमें इफ कंडीशन लगानी है, ठीक है। तो यहाँ पे कंपैरिजन किसका करेंगे, बेसिकली जो सर्चिंग जो एलिमेंट है, ये हमारा सर्चिंग एलिमेंट है, ठीक है। अगर सर्चिंग एलिमेंट जो है पर्टिकुलर एरे की पोजीशन के जो एलिमेंट है वो उसके इक्विवेलेंट होता है तो ऑब्वियस सी बात है सर्च जो है हमारा सक्सेसफुल है। ओके, सर्चिंग जो है हमारी सक्सेसफुल है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर फ्रेंड्स, एक मैसेज प्रोवाइड कर देंगे system dot out dot println search is successful, search is successful, ये एक मैसेज मैं दे देता हूँ, ये मैंने मैसेज दे दिया। और साथ ही फ्रेंड्स मैं क्या करता हूँ कि जो सर्चिंग की जो पोजीशन है वो भी मैं प्रिंट करवा देता हूँ। और सर्चिंग की जो पोजीशन है वो किस में है, आईथ में है। ये जो आईथ जो पोजीशन है इसमें है। ये प्लस वन मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि जैसे मान लीजिए सर्चिंग जो एलिमेंट है जो हमें एरे में मिला है वो थर्ड पोजीशन पे है, बट एक्चुअल में वो किस पे होगा फ्रेंड्स, जो एरे की जो इंडेक्सिंग जो पोजीशन होगी उसमें किस पे होगा, वो सेकंड इंडेक्सिंग पे होगा। इसलिए मैंने उसको क्या कर दिया, प्लस वन कर दिया है, ठीक है। और सर्चिंग एलिमेंट अगर मिल गया तो हम आगे अब सर्च करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। एक हम यहाँ पे फ्रेंड्स फ्लैग वेरिएबल और ले लेते हैं, ये मैं फ्लैग वेरिएबल और ले लेता हूँ, जो कि मैं इसका डेटा टाइप लूंगा फ्रेंड्स बुलियन, बुलियन टाइप का एक फ्लैग वेरिएबल वेरिएबल और ले लेते हैं और इसकी वैल्यू मैं यहाँ पे स्पेसिफाई कर लेता हूँ फ्रेंड्स, क्या, ट्रू, ये मैंने स्पेसिफाई कर लिया। ओके, तो अगर फ्लैग की वैल्यू यहाँ पे मैं चेंज करता हूँ, ठीक है, ये फ्लैग की वैल्यू मैंने यहाँ पर चेंज करी, क्या, फॉल्स, ये मैंने फ्लैग की वैल्यू चेंज करी। अगर मैंने फ्लैग की वैल्यू चेंज करी, इसका मतलब क्या है कि फ्रेंड्स के सर्च जो है हमारा, सर्चिंग जो है वो सक्सेसफुल हुई है, ठीक है। अगर सक्सेसफुल हुई है तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, उसको ब्रेक कर देंगे, आगे हमें सर्च करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। ये ब्रेक कर दिया हमने, लूप से बाहर आ जाएंगे। ओके, और लूप से बाहर आने के बाद में क्या होगा फ्रेंड्स, हमें सर्च अगर सक्सेसफुल नहीं हुई, मतलब जो सर्चिंग एलिमेंट जो यूजर ने दिया है वो अगर नहीं मिला तो उसके लिए भी हमें काम करना है। तो यहाँ पे जब लूप खत्म होगा फ्रेंड्स तो उसके बाद में मैं क्या करूँगा, इफ़ मैं कंडीशन अप्लाई करूँगा फ्लैग में, ठीक है, फ्लैग फ्लैग की वैल्यू ट्रू है, उसमें कोई चेंज नहीं हुआ है, इसका मतलब क्या है कि आ, हमारा सर्च जो है अनसक्सेसफुल है, वो जो सर्चिंग एलिमेंट जो यूजर ने दिया है वो एरे में प्रेजेंट भी नहीं है। तो यहाँ पे मैं मैसेज दे देंगे, ठीक है, system dot out dot println, और मैसेज में दे देता हूँ let's say friend searching element is not present in array, searching element searching element is not present in array, ठीक है, वो एरे में प्रेजेंट ही नहीं है। ओके, तो फ्रेंड्स दोनों ही केस हमने यहाँ पर जो है लिख लिए हैं, अगर सर्चिंग एलिमेंट प्रेजेंट हो और सर्चिंग एलिमेंट प्रेजेंट नहीं हो, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स अब मैं इस प्रोग्राम को आपको एग्जीक्यूट करके दिखाता हूँ। नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमें देने हैं, लेट से मैंने एलिमेंट दिए हैं पाँच और अब मैं एलिमेंट देने जा रहा हूँ मान लीजिए फोर थ्री सिक्स टू और एट, ये मैंने एलिमेंट्स दे दिए हैं। और सर्चिंग एलिमेंट हमें देना है कि इस पर्टिकुलर एरे में मुझे कौन सा एलिमेंट सर्च करना है। तो मान लीजिए मैं देता हूँ टू, तो टू की जो पोजीशन है फ्रेंड्स वो क्या है, फोर्थ है। इस एरे में कौन सी पोजीशन है, वो फोर्थ है। तो देखें आप सर्च इज सक्सेसफुल और जो पोजीशन जो है फ्रेंड्स टू की वो क्या है, फोर्थ पोजीशन पे हमें वो एलिमेंट मिला है, ठीक है। अब मैं आपको अनसक्सेसफुल का भी केस दिखा देता हूँ एक बार। नंबर ऑफ एलिमेंट लेते हैं पाँच और एलिमेंट्स मैं दे रहा हूँ फिफ्टी फोर टू वन एट और मान लीजिए नाइन, ठीक है, ये मैंने एलिमेंट्स दे दिए। सर्चिंग एलिमेंट में देता हूँ मान लीजिए जीरो, जीरो अब मैं दे रहा हूँ, जीरो मुझे सर्च करना है, ऑब्वियस सी बात है इसमें नहीं है। तो देखें आप मैसेज क्या आ रहा है, searching element is not present in array. वो पर्टिकुलर जो एलिमेंट आप सर्च करना चाहते हैं एरे के अंदर वो प्रेजेंट भी नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड्स दोनों ही केसेस में आउटपुट हमारा एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग आ रहा है, ठीक है, और हमने सर्चिंग का जो लॉजिक है, लीनियर सर्चिंग का जो लॉजिक है वो सक्सेसफुल इंप्लीमेंट कर लिया है, ठीक है। एक और सर्चिंग होती है that is a binary searching, उसका भी कंसेप्ट मैं आपको सेपरेट वीडियो में बताऊंगा। ओके, तो फ्रेंड्स आई होप कि इस पर्टिकुलर प्रोग्राम से जो हमारा आज का कंसेप्ट है how to implement a linear search in Java programming language, ये आपको समझ में आया होगा। Friends thank you so much watching this video.